हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सभी। शुरू करते हैं आज के इस वीडियो को। दोस्तों आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं 5 मार्च 2023 के दिन कैसे हमारी भारतीय railway ने एक इतिहास को रच दिया जो कि हमारे dedicated freight corridor से जुड़ा हुआ था। क्योंकि दोस्तों ये वीडियो dedicated freight corridor से जुड़ी हुई हमारे चैनल पर पहली वीडियो है, इसके लिए थोड़ा सा जान लेते हैं dedicated freight corridor के बारे में। दोस्तों आज़ादी के बाद हमारी भारतीय railway का dedicated freight corridor सबसे बड़ा रेलवे प्रोजेक्ट है, जिसकी टोटल कॉस्ट एक लाख करोड़ रुपए से भी ज़्यादा है। इस पूरे प्रोजेक्ट की दोस्तों जो फंडिंग हो रही है वो तीन जगहों से हो रही है। सबसे पहला वर्ल्ड बैंक, दूसरा हमारी Ministry of Railways, तीसरा जायका जो कि जापान की एक फंडिंग कंपनी है। इस प्रोजेक्ट का दोस्तों मकसद है इंडिया में फास्ट फ्रेट नेटवर्क को डेवलप करना, इसी के साथ हमारे देश की जो पेट्रोलियम प्रोडक्ट्स पर निर्भरता है उसे भी कम करना और साथ ही साथ रेलवे के जो फ्रेट शेयर्स हैं उन्हें भी बढ़ाना, क्योंकि कुछ समय पहले रेलवे के जो फ्रेट शेयर्स हैं वो काफ़ी ज़्यादा गिर गए थे। Dedicated freight corridor, जैसा कि दोस्तों आप नाम से ही समझ सकते हैं, ये डेडिकेटेडली सिर्फ और सिर्फ गुड्स ट्रेन के लिए ही बनाई गई है। दोस्तों इंडिया में दो dedicated freight corridor है। सबसे पहले dedicated freight corridor की हम बात करें तो वो है EDFC यानी कि Eastern Dedicated Freight Corridor, जिसकी टोटल लेंथ है 1856 kilometre. Eastern dedicated freight corridor दोस्तों Punjab के Ludhiana से निकलकर पश्चिम बंगाल के Dankuni तक जाता है। इस कॉरिडोर पर दोस्तों 910 किलोमीटर का जो ट्रैक है वो रेडी हो चुका है बिल्कुल ट्रेन के चलने के लिए, और जितने भी फ्रेट ऑपरेशन है वो किए जा रहे हैं इस कॉरिडोर पे। ये कॉरिडोर दोस्तों Dadri, Khurja, कानपुर एंड प्रयागराज तक बिल्कुल ही रेडी हो चुका है। इसके बाद जो दीनदयाल उपाध्याय एंड सोननगर जो कि बिहार में पड़ता है, 538 किलोमीटर का जो सेक्शन है इसके ऊपर जो है प्लानिंग चल रही है, लेकिन प्रयागराज तक जितने भी ऑपरेशन है फ्रेट के वो किए जा रहे हैं और टोटल 910 किलोमीटर का जो सेक्शन है पूरा बिल्कुल ही रेडी है डेडिकेटेड ऑपरेशंस के लिए और इस पे फ्रेट ऑपरेशंस किए भी जा रहे हैं। दूसरा जो कॉरिडोर है दोस्तों हमारा वो है WDFC यानी कि Western Dedicated Freight Corridor. इसकी जो लेंथ है दोस्तों वो है 1506 किलोमीटर। जैसा कि आप इसके नाम से समझ सकते हैं Western Dedicated Freight Corridor यानी कि मुंबई की साइड जा रहा होगा। Western Dedicated Freight Corridor दोस्तों Dadri रेवाड़ी होते हुए मुंबई के जीएनपीटी पोर्ट तक पहुंचता है और इस कॉरिडोर की दोस्तों जो 814 किलोमीटर की जो ट्रैक है वो भी रेडी कर दी गई है और इसके ऊपर भी फ्रेट ऑपरेशन किए जा रहे हैं। तो दोस्तों अपने दोनों ही डेडिकेटेड कॉरिडोर्स को हम देखें तो टोटल 1724 किलोमीटर के जो ट्रैक्स हैं वो रेडी कर दिए गए हैं, यानी कि दोस्तों लगभग आधा काम जो है डेडिकेटेड कॉरिडोर्स का अपना कंप्लीट हो चुका है। इसी के साथ जो काम बचा हुआ है वो भी काफी ज्यादा तेजी से किया जा रहा है। तो इसी को लेकर के दोस्तों एक बहुत ही पॉजिटिव न्यूज आई थी हमारी indian railways की तरफ से, वो ये है कि टोटल 61,812 ट्रेन की जो ऑपरेशंस हैं वो किए जा चुके हैं हमारे dedicated freight corridors की मदद से, जिसकी मदद से 20.69 बिलियन नेट टन किलोमीटर्स माल का जो ढुलाई है वो किया जा चुका है। तो दोस्तों बात करें 5 मार्च 2023 के दिन की, ये हिस्टोरिकल डे क्यों बना indian railways के लिए, तो दोस्तों सबसे ज्यादा फ्रेट ट्रेन के जो इंटरचेंज है वो इसी दिन किए गए। अगर आपको इंटरचेंज नहीं पता तो मैं बता देता हूँ। इंटरचेंज से दोस्तों मतलब यहाँ पे ये है कि नॉर्मल indian railways के जो ट्रैक्स हैं, एग्जिस्टिंग ट्रैक्स जो हैं, उससे उठा करके डेडिकेटेड कॉरिडोर्स पे लेकर के जाना फ्रेट ट्रेनों को। इस दिन ये सबसे ज्यादा किया गया। टोटल 522 ट्रेन को dedicated freight corridors पे लाया गया, जिसमें EDFC पे टोटल 335 ट्रेन को लाया गया एंड WDFC पे टोटल ट्रेन को लाया गया। और ये रेलवे प्रोजेक्ट दोस्तों indian railways का सबसे ज़्यादा प्रॉफिटेबल रेलवे प्रोजेक्ट बनेगा आगे चल करके, क्योंकि indian railways की जो मेनली इनकम आती है वो सिर्फ गुड्स ट्रेन की मदद से ही आती है, जैसा कि आप सभी को पता होगा। जितना कि पैसेंजर्स एंड एडवर्टाइजमेंट से भी नहीं आती, उससे कहीं ज़्यादा indian railways की जो रेवेन्यू है वो गुड्स ट्रेन के जरिए ही जनरेट होती है। तो उम्मीद करता हूँ दोस्तों आज की वीडियो आप लोगों को ज़रूर पसंद आई होगी एंड चैनल पर अगर आप नए हैं तो चैनल को भी सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए। मैं मिलता हूँ आपसे किसी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।